मिर्च की हाइब्रिड किस्मों के अलावा देसी वैरायटियों का भी काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस होता है और काफ़ी किसान देसी सीडों का भी प्रयोग करते हैं। जैसा कि हमने यहाँ पर कुछ तीन बेडों में देसी वैरायटी का प्रयोग किया है और ये जो मिर्च की वैरायटी है इसका नाम केटू है, जो कि नरेंद्र यूनिवर्सिटी की रिसर्च वैरायटी थी। दस साल पहले की ये वैरायटी थी और इसमें काफ़ी कुछ समय हो गया है और क्योंकि किसान भाई सही तरीके से मिर्च का सीड तैयार नहीं करते तो जिस वजह से इसमें कुछ और वैरायटियों का भी मिक्सचर हो गया है। किसान भाइयों, भरवा मिर्च का जो हमने सीड रखा था केवल थोड़े से क्षेत्र की बुआई के लिए और सीड को संरक्षित करने के लिए रखा था। हमें यहाँ पर कोई बड़े क्षेत्र में इसकी बुआई नहीं करनी थी, तो इसलिए हमने केवल सत्ताईस अट्ठाईस पीस मिर्च रखे हुए थे, जिसको हमने अच्छे तरीके से सुखा लिया है। और सुखाने के बाद हम जब सीड निकालते हैं तो हम मई जून के महीने में सीड निकालते हैं और जिस समय पछुआ हवा चलती है उस समय इसमें काफ़ी कुरकुरा हो जाता है और उसी समय सीड निकालना अच्छा रहता है। भरवा मिर्च को हमने धागे में बांध कर लटका दिया था। अच्छे तरीके से सूखे हुए मिर्ची से अब हम यहाँ पर सीड निकालेंगे। सीड निकालने से पहले हम इसमें इसका वज़न चेक करेंगे, ये कितना वज़न टोटल मिर्च का है। और इसके लिए हमने इलेक्ट्रॉनिक कांटे का प्रयोग किया है, इसमें ज़ीरो रीडिंग दिखा रहा है। और इसी पॉलीथीन में हमने मिर्च को भर लिया है और मिर्च भरने के बाद यहाँ पर इसका जो वज़न है ये पॉइंट ज़ीरो सिक्स ग्राम, मतलब कि ये साठ ग्राम मिर्च का टोटल वज़न है। और पॉलीथीन का मुंह बंद करने के बाद हम इसे एक मोटी पॉलीथीन में रख देंगे। मोटी पॉलीथीन का मुंह भी मोड़ दिया जाता है और इसके बाद इसको हम एक दूसरी बोरी में रख देते हैं। और बोरी में रखने के बाद फिर हम बोरी को दो तीन परत में मोड़ देते हैं और उसके बाद हम इसे पैर से काफ़ी रगड़ते हैं। और इस तरीके से, क्योंकि मिर्च काफ़ी कुरकुरा हो गया है तो पैर से यहाँ पर रगड़ने से इसमें छिलके से सीड अलग हो जाता है। पैर से रगड़ने के बाद डंडे से भी हम इसकी कुटाई कर दे रहे हैं, जिससे सीड अच्छे तरीके से बाहर निकल आए। और कुटाई कर देने के बाद जब हम इसमें पॉलीथीन को बाहर निकालते हैं तो यहाँ से देख रहे हैं मिर्च से छिलके अलग हो गए हैं और मिर्च के सीड अलग हो गए हैं। और इस तरीके से अब छिलके को, जो बड़े छिलके हैं इसको हाथ से ही अलग कर देते हैं। बाकी यहाँ पर मिर्च के सीड को अलग करने के लिए हमें चलनी का प्रयोग करना पड़ेगा। इसमें हमने बड़े होल के चलनी का प्रयोग किया था और इसके बाद हमने यहाँ पर मिर्च के सीड को बाहर निकाल लिया है। मिर्च से सीड अलग हो गया है और अब हम यहाँ पर वेट कैलकुलेट करेंगे तो इसमें जो वेट दिखा रहा है पॉइंट ज़ीरो फोर ग्राम दिखा रहा है, मतलब कि चालीस ग्राम सीड यहाँ पर निकला हुआ है। तो इस तरीके से हमने भरवा मिर्च का जो सीड निकाला है, हमें टोटल साठ ग्राम मिर्च से चालीस ग्राम सीड निकला है। और क्योंकि भरवा मिर्चा मोटा होता है तो इसमें सीड थोड़ा अधिक होता है। और यदि हम परसेंटेज निकालते हैं तो करीब पैंसठ परसेंट यहाँ पर हमें सीड निकल रहा है सूखे मिर्च से। और कहने का मतलब ये है कि यदि हम यहाँ पर एक के जी सूखा मिर्चा लेते हैं, भरवा मिर्चा, तो उसमें से हमें करीब 650 ग्राम के आसपास सीड निकलेगा। तो इस तरीके से 650 ग्राम जो सीड होगा वो एक एकड़ के लिए काफ़ी होगा। और यदि हम नर्सरी अच्छे से तैयार करते हैं तो इसमें काफ़ी और अधिक पौधे तैयार हो जाएंगे। और नर्सरी तैयार करने के ऊपर है, जमाव अच्छा आ गया, नर्सरी अच्छी तैयार हुई तो एक एकड़ के लिए काफ़ी पर्याप्त रहेगा। बात करते हैं जो हमारा पतला वाला मिर्चा है, जो कि हमारा केटू वैरायटी है। इसमें से हमने अच्छे अच्छे क्वालिटी के जो पौधे थे जिसमें अच्छी क्वालिटी के मिर्च आ रहे थे उसके मिर्च हमने इकट्ठा किए थे। और इसमें मिर्च इकट्ठा करते समय काफ़ी बातों का ध्यान रखना होता, पौधे रोगी नहीं होने चाहिए, आसपास के भी पौधे स्वस्थ होने चाहिए, इसमें काफ़ी कुछ बातों का ध्यान रखा गया, लेकिन एग्जैक्ट साइंटिफिक तरीके से इसके मिर्च की सीड को हमने इकट्ठा नहीं किया है और कुछ गलतियाँ हो ही जाती हैं। तो इसमें से हमने जो मिर्च लिया हुआ था करीब हमारा टोटल सूखने के बाद 360 ग्राम के आसपास मिर्च तैयार हुआ था। और मिर्च जो हमने तैयार किया था इसको हमने धागे में माला की तरीके से गो दिया था और इसको हमने सुखा लिया था। और सुखाने के बाद जो हमारा टोटल मिर्च था ये 360 ग्राम के आसपास था। भरवा मिर्च के तरीके से ही हमने यहाँ पर पतले मिर्च से भी सीड निकाला है और यहाँ पर मिर्च को हमने सुखा कर रख लिया था। और मिर्च का सबसे पहले हम यहाँ पर वज़न कैलकुलेट करेंगे और वज़न कैलकुलेट करने के बाद यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं टोटल जो वज़न दिखा रहा है ये पॉइंट थ्री फोर ग्राम दिखा रहा है। इसका मतलब जो यहाँ पर वज़न बैठ रहा है ये 340 ग्राम टोटल मिर्च का वज़न है। किसान भाइयों, मिर्च का वज़न करने के बाद हम फिर से इसको पॉलीथीन को पहले एक मोटी पॉलीथीन में रखते हैं, मोटी पॉलीथीन को फिर हम एक बोरी में रखते हैं और बोरी में रखने के बाद फिर हम इसे पैर से ऊपर से रगड़ देते हैं और पैर से रगड़ने के बाद इसमें हम डंडे से भी इसकी ठुकाई कर देते हैं ताकि मिर्च के सीड अच्छे तरीके से यहाँ पर बाहर निकल आएँ। और जब मिर्च के सीड इसमें अच्छे तरीके से बाहर निकल आते हैं तो हम मिर्च के सीड्स को बाहर निकालते हैं। और क्योंकि अभी यहाँ पर इसमें साथ में छिलके भी लगे हुए हैं तो छिलके को अलग करने के लिए हम इसमें मोटे दाने के झन्ने का प्रयोग करते हैं। मोटे दाने के झन्ने से झाड़ लेने के बाद यहाँ से हमें टोटल जो मिर्च के सीड है ये अलग हो जाते हैं और इसका छिलका अलग हो जाता है। किसान भाइयों, यहाँ पर मिर्च का छिलका अलग हो जाने के बाद हम फिर से इसमें जो सीड है इसका वज़न कैलकुलेट करेंगे। मिर्च का वज़न करने के बाद आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर पॉइंट टू टू ग्राम मतलब 220 ग्राम टोटल मिर्च का सीड यहाँ पर निकला हुआ है। तो इस तरीके से यहाँ पर जो हमारा टोटल सीड का औसत आ रहा है ये करीब इकसठ परसेंट के आसपास आ रहा है, ये साठ परसेंट मानकर चल सकते हैं क्योंकि ये पतला मिर्च होता है, छिलका थोड़ा अधिक होता है, मिर्च के सीड कम होते हैं। तो यहाँ पर हमें एक किलो सूखे मिर्च से 600 ग्राम के आसपास हमें यहाँ पर मिर्च के सीड निकल रहे हैं, क्योंकि जो भरवा मिर्चा होता है और हमारा ये जो केटू वैरायटी है इसका जो प्लांटेशन होता है अक्सर किसान भाई केवल डेढ़ फीट की दूरी पर लगाते हैं। हमने तो थोड़ी दूरी बढ़ा के लगाया था, जैसे कि हमने हाइब्रिड मिर्च लगाया था उसी तरीके से हमने दूरी लिया हुआ है, लेकिन इसको प्लेन खेत में लगाकर लाइन से लाइन डेढ़ फीट और पौधे से पौधा सवा फीट के आसपास की दूरी में लगाते हैं। किसान भाई लोग दो दो तीन तीन पौधे लगाते हैं, तो जिस वजह से यहाँ पर 500 ग्राम से 700 ग्राम के आसपास मिर्च की सीड लग जाती है। और नर्सरी भी अच्छे तरीके से नहीं तैयार करते हैं क्योंकि घर का मिर्च रहता है तो अधिक मिर्च की सीड डाल देते हैं और अधिक गलन भी होता है और इसी वजह से यहाँ पर अधिक सीड लगता है। और यदि हम हाइब्रिड मिर्च की सीड की बात करें तो करीब डेढ़ सौ ग्राम के आसपास जो हमारा मिर्च होता है इसमें से एक एकड़ काफ़ी पर्याप्त हो जाता है। तो किसान भाइयों, इस तरीके से हमने जो पतली मिर्च से भी सीड निकाला है तो यहाँ पर साठ परसेंट का सीड निकल रहा है। और इस तरीके से यदि आप लोगों को आगे सीड की ज़रूरत होती है, आप पहले से अनुमान लगा सकते हैं हमें कितना सूखा मिर्चा लेना है और वहाँ से कितना सीड निकल जाएगा। और मिर्ची की क्वालिटी पर भी निर्भर करता है, यदि सूखा मिर्चा आगे से कुछ सड़ा हुआ है, सीड उसमें से बेकार निकलते हैं, तो हमें थोड़ा सा एक्स्ट्रा लेकर चलना होगा। तो किसान भाइयों, इस तरीके से आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें और एक नए वीडियो के साथ जल्दी आप लोगों से मुलाकात होगी। तब तक के लिए नमस्कार।